पिछले कई दिनों से जम्मू कश्मीर में कुछ बड़ा होने के कयास तो लगाए जा रहे थे, लेकिन तीन सौ सत्तर को हटाने का अंदाजा शायद ही किसी ने लगाया होगा। हालांकि मोदी सरकार के लिए जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा देने वाले संविधान के धारा तीन सौ सत्तर को हटाने जैसा बड़ा और कड़ा निर्णय लेना आसान नहीं था। उसके सामने बड़े पैमाने पर सुरक्षा इंतजाम करते हुए इस प्लान को सीक्रेट रखने की सबसे बड़ी चुनौती थी। ऐसे में pm modi और गृह मंत्री amit shah ने इस प्लान को सफलतापूर्वक कार्यान्वित करने के लिए बेहद खास लोगों की टीम चुनी। तो आइए जानते हैं modi shah की टीम में शामिल उन चार लोगों के बारे में जिन्हें मिशन कश्मीर के बारे में सब कुछ पता था। नंबर एक, ajit doval, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ajit doval पर सुरक्षा को लेकर अचूक रणनीति बनाने की रही। उन्होंने कश्मीर जाकर टॉप ऑफिसरों की टीम ली, वहां के सुरक्षा हालात का जायजा लिया और आगे की रणनीति स्पष्ट की। अब जब आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाने का फैसला हो चुका है तो वो घाटी में शांति सुनिश्चित करने में जुटे हैं। वो अब भी जम्मू कश्मीर में ही हैं। नंबर दो, rajiv guaba, केंद्रीय गृह सचिव। गृह सचिव rajiv guaba उन्नीस सौ बयासी बैच के झारखंड कैडर के आई ए एस ऑफिसर हैं। गृह मंत्रालय के सबसे बड़े अधिकारी के तौर पर उन्हें गृह मंत्री amit shah की सारी योजना को सुचारू रूप देने की जिम्मेदारी थी। इनकी अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि पाँच अगस्त की कैबिनेट मीटिंग से पहले सुरक्षा पर मंत्रिमंडलीय समिति की हुई मीटिंग में वो भी मौजूद थे। नंबर तीन, bvr subramaniam, मुख्य सचिव जम्मू कश्मीर। केंद्र की योजना को जम्मू कश्मीर में लागू करवाने की जिम्मेदारी इन्हीं पर है। ये pm modi के इतने करीबी माने जाते हैं कि इन्हें अगले होम सेक्रेटरी के तौर पर देखा जा रहा है। उन्होंने घाटी में शांति बहाली के लिए जो कदम उठाए उससे pm modi बेहद खुश हैं। जम्मू कश्मीर में चुनिंदा दिनों में हाईवे बैन समेत कई बड़े फैसलों के पीछे इन्हीं का दिमाग है। और नंबर चार, general bipin rawat, army chief. सुरक्षा की दृष्टि से इतने बड़े फैसले से आर्मी चीफ अवगत ना हो, ये कैसे हो सकता है? कश्मीर में अलगाववादियों नेताओं से लेकर आम जनता तक नियंत्रित रखने की जिम्मेदारी इन्हीं पर है। India News Viral की रिपोर्ट।